नहीं ले पाएं, किन्तु वर्चियल रूप में ही सही हमने आशियान इंडिया समीट की परंपरा को बरकरार रखा है। मैं ही मेजिस्ट्री बुरुने के सुल्तान का 2021 में आशियान की सफल अध्रिक्स्ता के लिए अभिनंदन करता हूँ। Your Majesty, Excellencies, COVID-19 महामारी के कारण हम सभी को अनेक चुनोतियों से जूजना पड़ा। लेकिन यह चुनोतिपून समय भारत आशियान मित्रता की कसोटी भी रहा। COVID-19 के काल में हमारा आपसी सयोग, आपसी सम्वेदना भविश्ट में हमारे सबंधों का बल देते रहेंगे, हमारे लोगों के बीच सद्भावना का आधार रहेंगे, इतियास गवा है कि भारत और आशियान के बीच हजारों साल से जिवन्त सबंध रहें, इनकी जलक, हमारे साजा मुल्य, परंपराएं, भाशाएं, गरंत, वास्तुकला, संस्कृती, खानपान, हर जगा पे दिखते हैं, और इसलिए आशियान की यूनिटी और सेंट्रलिटी भारत के लिए सदेव एक महत्वपूर्ण पात्विकता रही है, आशियान की यह विशेद भुमिका, भारत की एक इस्ट पॉलिसी, जो हमारी सिकुरिटी एन ग्रोथ फॉर आल इन दे रीजन, यहनी सागर निती में निहीत है, भारत के इंडो पसिफिक ओशन इनिशेटिव और आशियान के आउटलूग फॉर दे इंडो पसिफिक, इंडो पसिफिक शेत्र में हमारे साजा वीजन और आपसी सहयोग का धाचा है, यॉर मेजिस्ट्री, एक्सलेंसी, वर्स दो हजार बाईस में हमारी पार्टनर्शिप के तीस वर्स पुरे होंगे, भारत भी अपनी आजादी के 75 वर्स पुरे करेगा, मुझे बहुत हर्ष है कि इस महत्वपूर्ण पड़ाव को हम आच्यान भारत मित्रता वर्स के रुप में मनाएंगे, भारत, आगामी अध्यक्ष, कमबोडिया और हमारे कंट्री को कोडिनेटर सिंगापूर के साथ मिलकर आपसी सम्मंदों को और गहन बनाने के लिए प्रतिबद्ध हैं, अब मैं आप सभी के विचार सुनने के लिए आतूर हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद।